नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आपको ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से दी जाती है, वो भी रियल ऑथेंटिक। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनरल की सीटों पर सेंधमारी क्यों, ऐसा कहना है सुप्रीम कोर्ट का, मेरा नहीं। साथ ही अगर बात की जाए चौंसठ हज़ार जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में, चौंसठ हज़ार जूनियर सीधी भर्ती के विज्ञापन एडिट जूनियर, इसके अलावा अगर हम बात करें चार विषयों के परिणाम के बारे में और सत्रह सौ पदों भर्ती को लेकर, एक एक करके आपको सारी जानकारी देंगे। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से सबसे पहले मिलती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और शुरुआत करेंगे सबसे बड़ी अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से की गई टिप्पणी को लेकर। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से आरक्षण को लेकर हो या फिर भर्ती के संबंध में कोई भी यहाँ से घोषणा, वो यहाँ पे कहीं ना कहीं उतनी आवश्यक होती है जो कि सरकार के माध्यम से बनाए गए नियम, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से जो भी कहा जाएगा उसी के आधार पर आगे के फैसले आपको देखने के लिए मिलते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जनरल की सीटों पर सेंधमारी क्यों। जनरल की सीटें आप जानते हैं कौन सी होती है, जो 50% अनरिजर्व की सीटों को ही जनरल के नाम से जाना जाता है, जिसको हिंदी में आरक्षित कहते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर काफ़ी लंबे समय से 10% आरक्षण का मुद्दा चल रहा है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस मुद्दे को लेकर फिर से विचार किया जा रहा है। लगातार सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुनवाइयाँ देखने के लिए मिली। अब उसी के संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने सवाल यहाँ पे किया है। पूरा मुद्दा क्या आपको यहाँ से समझने की आवश्यक है। यहाँ पे लिखा है कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण से जुड़ी याचिकाओं पर शीर्ष अदालत में बहस जारी है। अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के 10% आरक्षण देने वाली संशोधन मतलब संविधान संशोधन के खिलाफ दाखिल याचिकाओं को बुधवार को सुनवाई जारी रही। इस दौरान अदालत ने केंद्र सरकार से पूछा कि सामान्य वर्ग के 50% सीटों पर 10% ईडब्ल्यूएस को देकर कैसे घटा सकते हैं। मतलब पहला सवाल तो यही था कि जो 50% आरक्षण मिलता है, मतलब आरक्षण नहीं आरक्षित सीटें होती हैं, ठीक है, तो यहाँ पे उसको 10% कैसे घटा सकते हैं, क्योंकि उसके ऊपर जनरल के अभ्यर्थी भी चयनित होते हैं, ओबीसी के जो क्रीमी लेयर वाले अभ्यर्थी होते हैं वो भी चयनित होते हैं, ओबीसी, एससी, एसटी हो या फिर कोई भी अभ्यर्थी हो जो जनरल से ज़्यादा नंबर लेकर के आता है, जनरल की कट ऑफ से ज़्यादा नंबर लेकर के आता है, वो भी इसके ऊपर चयनित होते हैं। मतलब ये है कि इन शॉर्ट यहाँ पे पूरा कंपटीशन देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पर सवाल सुप्रीम कोर्ट ने ये किया कि जो 10% आरक्षण ईडब्ल्यूएस को दिया जा रहा है उसके बाद से इसको यहाँ पर सामान्य वर्ग की जो सीटें 10% घट जाती हैं, वहाँ पर सिर्फ 40% रह जाती हैं। और जो इतना कंपटीशन मैंने आपको बताया, उनको पहले 50% सीटें मिल रही थी, वहाँ पर सिर्फ उनको यहाँ पर 40% सीटें मिलेंगी। आगे सुप्रीम कोर्ट ने एक और सवाल किया कि मुख्य न्यायाधीश जस्टिस यू ललित के माध्यम से केंद्र की ओर से अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल से कई सवाल किए गए। कहा कि याचिकाओं के मुताबिक क्रीमी लेयर के चलते सामान्य में आए ओबीसी वर्ग शिकायत कर रहे हैं कि उनका हिस्सा जो है वो घटा दिया गया है। जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया कि सामान्य की सीटों पर बहुत सारे अभ्यर्थी चयनित होते हैं, तो उसी में से ओबीसी वर्ग के क्रीमी लेयर वाले छात्रों का कहना है कि हमारा हिस्सा घट गया है, क्योंकि पहले उनको 50% सीटों पर चयनित होने का मौका मिल रहा था, चाहे वो चयनित एक पर ही हो, है ना।
लेकिन अब क्या हुआ कि यहाँ पे जब 10 परसेंट आरक्षण दिया गया तो उनको यहाँ से 10 परसेंट आरक्षण मिलने के बाद में 40 परसेंट सीटें रह गई। नीचे लिखा हुआ शिकायत कर रहे हैं कि उनका हिस्सा जो है घटा दिया गया है। वहीं सामान्य वर्ग ने कहा है कि इस आरक्षण से उनका भी जो क्षेत्र है वो संकुचित हो गया है। मतलब जो जनरल के अभ्यर्थी हैं जो आज मतलब ईडब्ल्यूएस के अंदर नहीं आए हैं वो भी इस बात की शिकायत कर रहे हैं। तय आरक्षण का उल्लंघन, नीचे पहला सवाल ये भी देखने के लिए मिलता है। कोर्ट ने कहा कि सवालों को लेकर याचियों को कहा कि ई डब्ल्यू एस टेन परसेंट आरक्षण इंदिरा साहनी के केस में तय आरक्षण के पचास परसेंट की सीमा का उल्लंघन है। सुप्रीम कोर्ट ने संविधान का बुनियादी ढांचा बना दिया है, केंद्र इस सीमा को लांघ नहीं सकता। केंद्र की दलील यह है कि केंद्र की ओर से अटॉर्नी जनरल के माध्यम से बताया गया कि 50 परसेंट की सीमा का उल्लंघन नहीं है। संविधान संशोधन को चुनौती तभी दी जा सकती है जब उसके मूल संरचना के उल्लंघन करें। ई डब्ल्यू ई डब्ल्यू एस का जो कोटा है वो एस सी और एस टी की अगर बात की जाए, ओबीसी को मिल रहे आरक्षण को बाधित नहीं करता। इन सभी वर्गों को बहुत लाभ दिया गया है, लेकिन गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले अठारह परसेंट सामान्य वर्ग की कोई सुध नहीं ले रहा है, ऐसा उनका कहना है। यह आरक्षण उन्हीं लोगों को है क्योंकि अनुच्छेद पंद्रह इसके अलावा उन्हें राहत नहीं दिया, इसलिए एक सौ तीनवां संशोधन करके उप अनुच्छेद छः लाया गया ताकि गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले इसका जो लाभ है वो मिल सके। पूरा का पूरा मामला आप समझ गए होंगे, मैंने आपको पहले भी समझा दिया है। फिलहाल इसके बारे में आपकी राय क्या है कमेंट करके बताएं। इस समाचार पत्र में जो भी लिखा जाता है वो समाचार पत्रों के माध्यम से मैं बस आपको पढ़ पढ़कर बता रहा हूँ। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है चौंसठ हज़ार जूनियर शिक्षकों के खाली पदों पर चौंसठ हज़ार जूनियर शिक्षकों की सीधी भर्ती के विज्ञापन के बारे में। कल दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें आपको बहुत सारी मैंने जानकारी दी थी। वहाँ पे एक मैंने आपको विधानसभा के अंदर पूछे गए सवालों के जवाब दिखाए थे। उसी वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि तिरसठ हज़ार प्राथमिक शिक्षकों के पद खाली हैं और लगभग तिरसठ और चौंसठ हज़ार ही जूनियर शिक्षकों के पद खाली हैं। लेकिन दोनों में अंतर ये है कि प्राथमिक विद्यालयों के अंदर तिरसठ हज़ार सीधी भर्ती आती है और जूनियर के अंदर क्या होता है, प्रमोशन देखने के लिए मिलते हैं। जैसा कि आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिलता है, बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से दिए गए जवाब के अंदर बताया था कि इक्यावन हज़ार एक सौ ग्यारह बारह पद खाली हैं नगर क्षेत्र के अंदर, बारह हज़ार एक सौ उनचास पद खाली हैं जो कि यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र के अंदर हैं। उन्होंने साफ लिखा था कि ये सीधी भर्ती के माध्यम से भरे जाने वाले पद हैं, जैसा कि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। ये बात मैंने कल बता दी थी, दोबारा रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। सवाल ये है कि प्रधानाध्यापक प्राथमिक विद्यालय में, सहायक अध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालय में और प्रधानाध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालयों के अंदर, तो यहाँ पर तीन कैटेगरी आपको देखने के लिए मिलती हैं कि भाई प्रधानाध्यापक जो प्राथमिक विद्यालय के अंदर होते हैं, सहायक अध्यापक जो उच्च प्राथमिक में होते हैं और प्रधानाध्यापक जो उच्च प्राथमिक में होते हैं, उनके लगभग तिरसठ हज़ार दो सौ उनतीस पद खाली हैं। तो यहाँ पर प्राथमिक के सहायक अध्यापक की बात नहीं की गई थी, ठीक है। तिरसठ हज़ार दो सौ उनतीस जो पद आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिन्हें पदोन्नति के माध्यम से भरे जाने का प्रावधान है।
नीचे लिखा हुआ है कि ये मामला भी न्यायालय में लंबित है, जिसके चलते इस पर अभी विचार नहीं हो रहा है पदोन्नति को लेकर। तो इसी समय में बहुत सारे छात्रों के माध्यम से सवाल किए गए थे कि जूनियर शिक्षकों की अगर तिरसठ हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं और एक तरफ बीएड और बीटीसी करने वाले छात्रों की संख्या इतनी है, तो क्यों ना यहाँ पे इन पर सीधी भर्ती के माध्यम से भरा जाए, जिससे कि बीएड और बीटीसी करने वाले छात्रों को नौकरी मिल सके और जो पदोन्नति का मामला लटका हुआ है वो क्लियर होगा। तब तक यहाँ पर और भी पद खाली हो जाएंगे सेवानिवृत्त के चलते, और भी समय समय पर जो प्रक्रिया है वो देखने के लिए मिलती हैं। अभ्यर्थियों के माध्यम से इसको लेकर भी जो मांगें बनाई जा रही है, तैयारी की जा रही है कि वो शासन के सामने इस मुद्दे को रखें कि जब प्रदेश के अंदर बड़ी संख्या में जूनियर शिक्षकों के पद खाली पड़े हुए हैं, तिरसठ हज़ार से लेकर चौंसठ हज़ार, तो यहाँ पर शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए क्यों ना बीएड और बीटीसी वाले अभ्यर्थियों के लिए सीधी भर्ती का विज्ञापन निकाल दिया जाए। एक तरफ प्राथमिक के अंदर पद खाली है, सरकार वहाँ पर नहीं निकाल रही है, वहीं दूसरी तरफ जूनियर के अंदर ही बड़ी संख्या में पद खाली पड़े हुए हैं, लेकिन सरकार वहाँ पर ही विचार नहीं कर रही है। इसी के संबंध में अभ्यर्थियों के माध्यम से जूनियर शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लिए सरकार के ऊपर एक बार फिर से प्रेशर बनाने की मांग की जा रही है, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं बीएड और बीटीसी अभ्यर्थी आपस में लड़ते रहते हैं, क्योंकि उनके पास एक ही भर्ती प्राथमिक शिक्षक भर्ती है। तो यहाँ पे अगर जूनियर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होता है तो यहाँ पे प्राथमिक के अलावा जो जूनियर में बैठेंगे बीटीसी वाले अभ्यर्थी, उनको एक दूसरा मौका भी देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि प्राथमिक के अंदर भर्ती आती है बहुत देर देर बाद में, लेकिन जब अगर जूनियर में भर्ती आती रहेंगी तो यहाँ पे अभ्यर्थियों को चयनित होने का मौका मिलेगा। लेकिन ये होगा तभी जब सरकार इस मुद्दे को लेकर कहीं ना कहीं विचार करेगी, संशोधन करेगी और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी। लेकिन फिलहाल जो अभ्यर्थियों के हाथ में है वो यही है कि सरकार के सामने अपनी मांगों को रखें, जो भी पद खाली हैं उन पर भर्तियों के विज्ञापन जारी किए जाएं और जो चौंसठ हज़ार जूनियर शिक्षकों के पद खाली पड़े हुए हैं इस पर भी विचार करने के लिए सरकार के सामने एक बार फिर से जो मांग है वो रखी जाएगी। बाकी इसके बारे में आपकी मांग क्या है, आप क्या चाहते हैं, कमेंट करके अवश्य बताएं, क्योंकि आप लोग जब तक कहीं ना कहीं छात्रों के साथ नहीं आएंगे तो बेनिफिट तो मिलता नहीं है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के दोबारा संशोधित परिणाम को लेकर एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है, क्योंकि यहाँ पे जिनका रिजल्ट इनवैलिड आया था वो चाहते थे कि परिणाम को संशोधित किया जाए। अब परिणाम संशोधित होगा कि नहीं होगा इसको लेकर फैसला हो चुका है। ये जानकारी मैंने आपको दो दिन पहले भी दी थी, लेकिन उस समय में पीएनपी के माध्यम से ना तो कोई नोटिस जारी हुआ था और ना ही इसके बारे में कोई बयान जारी हुआ था जो कि मैं आपको दिखा पाता, क्योंकि जो मौखिक जानकारियाँ होती मैं आपको दे देता हूँ। अभ्यर्थी सोचते हैं कि सर कोई प्रूफ तो दिखाया नहीं, प्रूफ आपको तीन दिन बाद देखने के लिए मिलते हैं। लिखा हुआ है कि आरोप झूठे थे, ओएमआर सीट सच्ची निकली। ये बात ध्यान रखना, किसी की ओएमआर में गलती है या नहीं मैं मैं नहीं जानता, क्योंकि पीएनपी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। सीधी सी बात यह है, अभ्यर्थी लगातार अपनी बातें मनवाने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऐसे प्रश्न जिनका जवाब महिला अभ्यर्थी के माध्यम से दिया गया। देखिए मेरी ओएमआर सीट कार्बन कॉपी पहले हमारे एक अंक थे, अब 117 कैसे रह गई। उन्होंने बताया कि अपनी ओएमआर को देखें, सीट कई प्रश्नों के उत्तर गोले एक पूरा काला किया है या फिर दूसरे का अधूरा कर दिया है। मैंने आपको बताया भी था कि किसी गोले को आधा काला किया है या फिर किसी को छोड़ दिया है, जैसे कि आधा ऊपर आधा नीचे, है ना। तो यहाँ पे उन सभी अंकों को काट लिया गया है। पहला, कुछ की तो ओएमआर भी यहाँ से इनवैलिड कर दी गई है और वो भी इसलिए की गई है कि उन्होंने आधा गोला काला किया था। नीचे पढ़ें, पहले तो इसमें सही मानकर अंक दिए गए थे, ऐसी गड़बड़ी के कारण परिणाम को संशोधित हुआ था, अन्यथा परिणाम क्यों जारी होता, ऐसा सचिव का कहना है। नीचे लिखा हुआ है कि मेरे 102 थे, 100 कैसे रह गए, इसमें भी यही हुआ, गोले काला करने में गड़बड़ी हुई। एक और सवाल लिखा हुआ है कि 109 अंक थे मेरे, अब तीन अंक कैसे रह गए, तो उन्होंने दिखाते हुए बताया कि एक गोले को पूरा काला किया है और दूसरे को आधा किया है, इसका कारण मूल्यांकन नहीं हुआ है। लिखा हुआ है कि पहले 124 अंक थे, अब शून्य कैसे देखने के लिए मिलते हैं। इस मुद्दे पर उन्होंने बताया कि आपने प्रश्न पुस्तिका की दूसरी सीरीज की हल की है और ओएमआर सीट में दूसरी सीरीज को संकेतांक को काला किया है, यह अवैध है, जिसके चलते इनवैलिड सीरीज के चलते आपका परिणाम जारी नहीं हुआ है। कुल मिलाकर पीएनबी सचिव ने इस बात को साफ कर दिया है कि अब परिणाम संशोधित नहीं किया जाएगा और ना ही इसको लेकर विचार किया जाएगा। जिन छात्रों ने आपत्ति दर्ज की थी उनकी ओएमआर भी चेक करा दी गई है। बात कर लेते हैं चार विषयों के संशोधित परिणाम के बारे में, और ये आपको देखने के लिए मिलता है प्रोफेसर भर्ती का। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती महाविद्यालयों के अंदर होने वाली शिक्षकों की भर्ती के बारे में लिखा हुआ है कि हाईकोर्ट के माध्यम से आदेश देने के बाद में अब एडेड विद्यालयों के अंदर दोबारा से परिणाम जारी करने की जो प्रक्रिया वो शुरू कर दी गई है। यहाँ पे लगभग चार विषयों के परिणाम में आपको जो संशोधन है वो देखने के लिए मिलेगा। वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, बीएड के कुछ अभ्यर्थी हाईकोर्ट गए थे। इसके अलावा नीचे लिखा हुआ है कि चार से ज़्यादा विषयों का जो परिणाम है वो संशोधित कर दिया जाएगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है सत्रह सौ पदों पर भर्ती के विज्ञापन के बारे में। कल देर रात को वीडियो बनाकर मैंने आपको इसके बारे में जानकारी दी थी, लेकिन ज़्यादा अभ्यर्थी तक नहीं पहुंच पाए थे। देर रात को वीडियो देर हो गया था, लेट हो गया था। तो इसी के संबंध में मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि सत्रह सौ पदों पर लगभग यहाँ से सोलह सौ तिहत्तर पद हैं। इसका जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। आवेदन आपके 22 तारीख यानी कि आज से शुरू हो जाएंगे। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी रखते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। ग्रेजुएशन मांगी गई है। बाकी डिटेल नोटिफिकेशन को पढ़ें या फिर देर रात वाला वीडियो देख लें, उसमें नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया था। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।